Hello everyone, welcome you to my channel. मैं हूं अंजुम मलिक। आज मैंने ये मेकअप लुक क्रिएट किया है। ये मैंने ईद पे किया था, मतलब ये वीडियो है ना लेट आएगी थोड़ी, तो इस तरीके से मैंने ये मेकअप किया है। तो चलो मैं बताती हूँ ये मेकअप मैंने कैसे किया है। तो चलो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ।
तो सबसे पहले क्या करूँगी मैं, टोनर लगाऊँगी। टोनर से क्या हमारी स्किन है ना टाइट रहती है और जो भी ओपन पोर्स होते हैं ना वो क्लोज हो जाते हैं। तो ये मेरा गुड वाइब्स का टोनर है और ये टोनर बहुत ज़्यादा ही अच्छा है, इसको हम डेली भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने ये टोनर यूज़ कर लिया है। अब देखो टोनर के बाद ये लैक्मे है, लैक्मे सनस्क्रीन क्रीम है, क्योंकि ये डे मेकअप है तो मुझे ये लगाना, क्योंकि मुझे धूप से बचाना है ना, तो इसलिए मैं ये क्रीम लगा लूँगी, जिससे क्या मेरे जो मेकअप है ना सेट रहे और मेरी स्किन भी ठीक रहे। तो इस तरीके से ये क्रीम हो गई मेरी। अब मैं लगाऊंगी इसमें आ, सीरम। तो ये पर्पल का सीरम है और ये सीरम मेकअप को ग्लोई बनाने में आ, ये जो सीरम है ग्लोई बहुत बना देता है हमारे फेस को। जैसे कि मेकअप करते जाएंगे तो हमारी स्किन खुद ब खुद ग्लो होती जाएगी और मेकअप भी हमारा ग्लोई हो जाएगा। अब इसको मैं हल्के हाथ से मसाज कर लूँगी और हमारी स्किन में इस तरीके से लगाना है कि ये अच्छी तरीके से ऑब्जर्व हो जाए। और देखना ये मेकअप से जो साइड इफेक्ट होते हैं ना उससे भी ये बचाती है। तो अभी ये मेरा सीरम लग चुका है। अब मैंने एक आई मेकअप कर लिया, मैं दूसरा करती हूँ। तो देखो मैं पहले क्या करूँगी, ब्रश कर लूँगी, आईब्रो को ब्रश कर लूँगी और फिर है ना जो मेकअप किट होती है उसमें ब्लैक शेड लेकर अपने आईब्रो को भी फिल कर लूँगी। तो इस तरीके से देखो मैं अपने आईब्रो को फिल कर लूँगी। अभी ये मेरा आईब्रो फिल हो गई। अब मैं कंसीलर लूँगी, ये भी आ, ये एस क्यू का कंसीलर है और ये कंसीलर बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसका जो कवरेज है ना बहुत ज़्यादा अच्छा है। देखो कितना अच्छा कवरेज है, मेरे सारे डार्क सर्कल है ना छुपा दिए। तो इस तरीके से देखो ये मेरा सेट हो गया। इसको मैं ब्यूटी ब्लेंडर से सेट कर दूँगा और आसानी से हो रहा है। अब मैं ये जो फिक्सर पाउडर होता है ना, बनाना पाउडर, ये मैं इसको लगा लूँ जिससे क्या वो लाइनिंग ना बने और मैं ब्रश की हेल्प से इसको सेट कर लूँगी। तो इस तरीके से आज मैंने ये टैब लगाया जिससे कि मेरा मेकअप है ना सही तरीके से हो जाए। तो अब ये मैं इसको ठीक कर लूँगी। तो इस तरीके से ये मेरा हो गया। तो देखो अभी मैं रेड शेड लूँगी, इसमें आई शेडो का रेड शेड है आ, ले लूँगी। इससे क्या मैं क्रीज लाइन बनाऊँगी और क्रीज लाइन के नीचे नीचे पूरा मुझे रेड शेड लेना है। तो रेड ले लूँगी मैं, आई शेडो ले लूँगी और पूरी आंखों पे लगा लूँगी। पूरी जो क्रीज लाइन है ना उसके नीचे नीचे लगा लूँगी ब्रश की हेल्प से। तो इस तरीके से आप उंगली से भी कर सकते हो अगर आपके पास ब्रश नहीं है तो। तो ये मेरा देखो लग गया। अब मैं ये जो मेरा लाइनर है ये ग्रीन लाइनर, तो मैं इसमें क्या करूँगी, जो मेरा सूट का है ना कलर भी ग्रीन है, तो मैं इसको आई शेड में काम ले लूँगी, मतलब आई मेकअप के लिए इसमें काम ले लूँगी। इस तरीके से मैं जो मेरी आ, कट क्रीज के तरीके से थोड़ा सा कट क्रीज देना है इसको, और मैं इसको आ, जो लाइनर इसको लगा लूँगी अपनी आंखों पे, जिससे क्या मुझे वो कलर मिल जाएगा जो मुझे चाहिए। तो इस तरीके से देखो मैं थोड़ा थोड़ा करके आ, ले लूँगी। और ये लाइनर बहुत ज़्यादा अच्छा है। इस लाइनर को हम लाइनर की तरह भी यूज़ कर कर सकते हैं और आई शेडो के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो देखो मैं इसको सेट को लगा लूँगी और ये थोड़ा धीरे धीरे लगाना है क्योंकि ये थोड़ा ऐसा होता है ना क्रीम में होता है कि ये थोड़ी सी फैल जाता है। क्रीम ही ज़्यादा है ये तो फैल जाएगा, इसलिए हमें धीरे धीरे करके इसकी एक लाइनिंग सी बना के करनी है। लाइनिंग बन जाएगी तो वो लाइनिंग के नीचे नीचे इस सेट को लगाना है। और इसका जो मेकअप आया ना बहुत ज़्यादा अच्छा आया। और ये मेरा मेकअप ईद मेकअप है, थोड़ा मतलब एक दिन लेट हो गई वीडियो मेरी। तो इस तरीके से देखो मैं ईद पे मेकअप मैंने इस तरीके से किया था। और डे मेकअप है तो अपना ना डे मेकअप हमें लाइट मेकअप करना है इसमें। तो इस तरीके से देखो मेरा शेड हो गई। अब मैं थोड़ी सी जो आईब्रो जो हाईलाइट एरिया है ना आईब्रो का, थोड़ा सा हाईलाइट कर लूँगी। ये हाईलाइट पिंक हाईलाइट है मेरा। तो अब देखो मैं थोड़ा सा गोल्डन शेड ले लूँगी, जिससे थोड़ी सी जो कट क्रीज रह गई थी ना, मैं वहाँ पे इस गोल्डन शेड को लगा लूँगी, जिससे मेरा जो आई मेकअप है ना अच्छा लगे और एक अच्छा सा लुक आ जाए। अब देखो मैं लगाती हूँ लाइनर, ये लाइनर पर्पल का, ये लाइनर सिक्सटी सेवन रुपये का आया था और ये बहुत ज़्यादा अच्छा है, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो इसको मैंने ये लगा ली, इसकी पहले मैं लाइन बनाऊँगी लाइनर की, फिर उसमें लाइनर को फिल कर दूँगी। देखो मेरा ये लाइनर लग गया। अब मैं ये मस्कारा लूँगी, ये मेबलिन का मस्कारा, और ये मस्कारा ही बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर हम फेक आईलैशेस नहीं लगाएँ तो कोई दिक्कत नहीं इस मस्कारा को लगाने के बाद। तो देखो मैं इसको लगा लूँगी और देखो कितना फ़र्क आया है ना मेरे आईलैशेस में। तो ये अगर देखो मेरे आपको वीडियो पसंद आती हो ना तो मेरी वीडियो को लाइक कर दिया करो, और आपका जो एक लाइक होता है ना मुझे बहुत ज़्यादा मायने रखता है आपका एक लाइक। और आप सब्सक्राइब तो मेरे एक भी नहीं बढ़ रहे हैं, तो आप प्लीज़ मेरे channel ko subscribe kr dena। अब देखो मैं लगाऊंगी, अब मैं प्राइमर लगा लूँगी अपने फेस पर। प्राइमर लग जाएगा, हल्के हल्के हाथों से क्या करूँगी प्राइमर को लगा लूँगी, जिससे मेरी स्किन में ऑब्जर्व हो जाए। और देखो मेकअप करने से पहले प्राइमर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो प्राइमर जब भी मेकअप करो तो प्राइमर ज़रूर लेना। अब मैं फिटमी का जो फाउंडेशन है ना वो ले लूँगा, और ये फाउंडेशन ये बहुत ज़्यादा अच्छा है, तो ये मेरे सेट के हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छा है। उसकी जो कवरेज है बहुत हाई कवरेज है, मतलब कितनी भी डाल सकते हो या कोई भी धब्बी सबको छुपा देता है। तो मैं इस तरीके से ले लूँगी और ब्यूटी ब्लेंडर से क्या करूँगी सेट कर लूँगी। तो देखो पहले मुझे आ, मतलब नेक को नहीं छोड़ना है हमको, नेक को भी, नेक का भी मेकअप हमको साथ के साथ करना है ना। तो ब्यूटी ब्लेंडर से मैं इसको सेट कर दूँगी और देखो इस तरीके से मेरा ये मेकअप सेट हो गया है, सॉरी ये फाउंडेशन सेट हो जाएगा। और है ना मतलब ये अच्छी तरीके से ब्लेंड हो गया, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई ब्लेंड करने में। तो ये मेरा फाउंडेशन ब्लेंड हो गया है। अब इसकी बात करना है मैं कंसीलर। देखो एस क्यू का कंसीलर, ये कंसीलर से ही मैंने आज कॉन्टोर कर अपने फेस की कॉन्टोर करी, मतलब कटिंग करी अपने फेस की। मतलब ये कंसीलर मुझे कंसीलर के भी काम आ गया मेरा, कॉन्टोर के भी काम आ गया, दोनों में दोनों में इसने काम कर दिया। तो इस तरीके से मैं अपने दाग धब्बे जो भी मतलब डार्क सर्कल है या पिंपल्स वगैरह है ना, सबको छुपा लूँगी और थोड़ा कॉन्टोर भी कर लूँगी, इसी से कर लूँगी, हमें अलग से कॉन्टोर लेने की ज़रूरत नहीं है। तो इससे मेरा देखो कॉन्टोर हो गया।
और एक blend beauty blender same beauty blender से इसको ब्लेंड करना है। देखो डार्क सर्कल है ना, मैं वहाँ पे लगा लूँगी। और ये मैं नोज़ कॉन्टूरिंग करनी मुझे थोड़ी सी नोज़ कॉन्टूरिंग की ज़रूरत है। मतलब फेस कटिंग थोड़ी सी करनी है हमें। देखो नोज़ की हो गई, चिक की हो गई और फोरहेड की भी करनी है। थोड़ा थोड़ा करना है हमको। तो इस तरीके से देखो मैं थोड़ी थोड़ी कर लूँगी, जिससे क्या मेरा फेस है ना स्लिम दिखे। तो इस तरीके से मेरा हो गया है। अब देखो मतलब थोड़ा सा कहीं भी दिखे ना आपको थोड़ा थोड़ा लगा लो। अब ये मैं इसको ब्यूटी ब्लेंडर से लूँगी और सेट कर दूँगी। देखो इस तरीके से हमें सेट करना है इसको। और नोज़ की भी नोज़ को भी सेट करना है, जो नोज़ पे कॉन्टरिंग की है ना, आप उसको उंगली से सेट कर दे, कर दो। और उंगली से भी आसानी से सेट हो जाता है, इस तरीके से हो गया। अब मैं देखो ये कॉम्पैक्ट पाउडर, ये पर्पल का कॉम्पैक्ट पाउडर, ये कॉम्पैक्ट पाउडर भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। मतलब हम, अगर हमको कम पैसों में अच्छा मेकअप चाहिए ना तो आप पर्पल से ख़रीद लेना, जो भी मिल, चाहिए, मैं इसकी, जो इसकी लिंक है ना, सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। तो इस तरीके से मेरा हो गया। अब मैं लगा रही हूँ ब्लशर, ये ब्लशर नेचुरल ब्लश है, ये बहुत ज़्यादा अच्छा ब्लश है। तो देखो अब मैं हाइलाइटर लगा रही हूँ, जो हाइलाइटर है ना ये मैंने लोकल मार्केट से लिया था, इसका शेड है ना पिंक है और ये बहुत ज़्यादा मतलब ये हाइलाइटर भी मेरा बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो इसको मैं फोरहेड पे, चिक बोन पे, नोज़ पे, जहाँ मुझे ज़रूरत है ना वहाँ वहाँ मैं हाइलाइटर कर लूँगी। तो ये मेरा हाइलाइटर देखो हो गया। अब हाइलाइटर मतलब जो हमारी लिप है ना उसके ऊपर लाओ तो हमारी जो लिप की जो शेप है ना अच्छी आ जाती है। और मैं इसको है ना थोड़ी गर्दन पे भी ले लूँगी। अब ये मेरा एन वाई बी का काजल है। और अगर आपको मतलब काजल ऐसा चाहिए कि हमारी आंखों से जल्दी ना निकले तो ये काजल सबसे ज़्यादा परफेक्ट है। तो इस तरीके से देखो मेरा काजल हो गया, ये मैंने काजल लगा दिया। और ये काजल मतलब एक दो कोट में ही इसका काजल का कलर बहुत ज़्यादा अच्छा है, मतलब एकदम ब्लैक हो जाता है। हमें एक दो कोट में ही काम हो जाता है हमारा। अब देखो मेरा लाइनर लग गया। अब मैं इसकी क्योंकि लगाऊंगी लिपस्टिक, ये मैंने मिनी लिपस्टिक लगाई। अगर आपको कोई चीज़ चाहिए ना तो पहले आप छोटी चेक करो, अगर आपको छोटी पसंद आए तो आप बड़ी मंगा लेना। तो मैंने पहले ये छोटी मंगाई, बहुत ज़्यादा अच्छी है। और मैंने अभी एक दूसरी भी मंगाई है, अभी मेरे एक आध दो दिन में आ जाएगा। तो इस तरीके से देखो मेरी लिपस्टिक लगा लूँगी अपनी, उसकी लाइनिंग बना के लिपस्टिक लगा लूँगी। और लिपस्टिक के बाद तो देखो मेकअप में कितना अच्छा ग्लो आता है। आप बताना मेरा ईद का मेकअप कैसा लगा और मुझे कमेंट भी करना। देखो आप लाइक कर दिया करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करो, जिससे क्या है मुझे थोड़ा अच्छा लगे और मेरा भी मन करे, क्योंकि मैं बहुत मेहनत करती हूँ वीडियो बनाने में। अब देखो ये मेकअप फिक्सर थोड़ी इसकी स्प्रे ख़राब हो गई तो मैंने ब्यूटी ब्लेंडर पर लेकर जो फिक्सर इससे सेट कर लूँ इस तरीके से। देखो सेट हो गया है। अब वो ये मेरा मेकअप हो गया है।
देखो ये जो शरारे में पहने।
तो देखो ये मेरा फाइनल लुक है। आपको मेरी वीडियो पसंद आए ना तो मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट भी करना।